हेलो स्टूडेंट्स, आपका सरोज शर्मा क्लास है यूट्यूब चैनल के sub division medicotimes YouTube channel पर एक बार फिर से स्वागत है। हम बात कर रहे हैं histopathology की। histopathology में हमारा चैप्टर चल रहा है fixation, और fixation में हम जो क्लासिफिकेशन है उसको विस्तृत रूप से पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो उसमें हमने चार प्रकार का जो बात की थी क्राइटेरिया, कि चार क्राइटेरिया लेकर के हम इनको क्लासिफाई करते हैं। उनमें जो पहला क्राइटेरिया है नेचर ऑफ fixation, उसको हम क्लासिफाई कर रहे हैं, जिसमें हमने जो दो प्रकार के जो fixation या fixative हैं उनके बारे में बात कर लिया है। अब हम बात करते हैं अगले जो fixation है vapour fixation and perfusion fixation. ठीक है, तो इनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो देखिए आप types of fixation, ये सारे सारे जो हम fixation बात कर रहे हैं या types of fixative बात कर रहे हैं वो किसके आधार पर है? Based on nature of fixation. तो नेचर क्या है उसके आधार पर बात कर रहे हैं हम। तो vapour fixation, vapour fixation में क्या होता है देखिए, in this type of fixation the vapour of chemical is used to fix either a smear और टिश्यू सेक्शन। तो कोई जो है वो है केमिकल है या रिएजेंट है या fixative है, आप ये कहो fixative है, तो उस fixative की क्या है वेपर बनाई जाएगी और वो जो वेपर है उसी से क्या फिक्स किया जाएगा, उससे या तो स्मीयर फिक्स की जाएगी या कोई टिश्यू है सेक्शन है उसका वो फिक्स किया जाएगा। तो कोई भी रिएजेंट लिया है हमने जो कि फिक्स करता है, कोई भी fixative लिया है उसकी हम वेपर बना करके और जो स्लाइड है या टिश्यू सेक्शन है उसको हम क्या कर रहे हैं, फिक्स करते हैं। तो किसमें, vapour fixation में। चलिए आगे बात कर रहे हैं कॉमनली यूज्ड केमिकल्स। तो इसमें जो कॉमनली यूज्ड जो केमिकल्स हैं वो कौन-कौन से हैं? Commonly used chemicals for vapour fixation are formaldehyde, कौन सा है? फॉर्मेल्डिहाइड है, ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड है, ग्लूट्रेल्डिहाइड है, एथाइल एल्कोहल है। तो ये कुछ केमिकल्स हैं या रिएजेंट्स हैं या फिक्सेटिव्स हैं जो कि vapour fixation में काम में आते हैं। तो जब हमने बात की थी सिंपल फिक्सेटिव्स की या फिर हमने बात की थी रिएजेंट्स एम्प्लॉयड एज fixative, तब हमने क्या है ये formaldehyde, osmium tetraoxide, glutaraldehyde, ethyl alcohol, acetone या एसिटिक एसिड, कोल्ड एसीटोन, तो इनके बारे में हमने अलग-अलग से इनकी जो प्रॉपर्टीज थी, एडवांटेज थे, डिसएडवांटेज थे, उनके बारे में हमने पहले बात कर ली थी। हम चाहते तो क्लासिफिकेशन करने के बाद में बात करते, लेकिन हमने क्लासिफिकेशन करने से पहले इनके बारे में सेपरेट बात कर ली थी। तो अगर हम उस टाइम पर यह बात नहीं करते तो आपको ये चीजें समझ में नहीं आती कि ये क्या है। तो ये अब आप समझ चुके हैं कि ये कोई रिएजेंट है जिसको हम फिक्सेटिव के रूप में काम में ले रहे हैं या कोई केमिकल है। तो vapour fixation में जो कौन-कौन से केमिकल हैं, जैसे कि फॉर्मेल्डिहाइड है, ऑस्मियम टेट्रा ऑक्साइड है, ग्लूटरेल्डिहाइड है और एथाइल एल्कोहल है। तो ग्लूटरेल्डिहाइड है, आजकल के जो हॉस्पिटल हैं, आजकल जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें ग्लूटरेल्डिहाइड को भेजा जा रहा है मोस्टली, ठीक है। तो ग्लूटरेल्डिहाइड है, इसका और भी कोई कारण है। इसका और कारण क्या है, इसको ड्रेसिंग में काम ले रहे हैं, इसको सफाई में काम में ले रहे हैं, तो ऐसी चीजों में भी इसको काम में ले रहे हैं। जो औजार हैं, जो कि सर्जिकल जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उनकी सफाई में भी ग्लूटरेल्डिहाइड को काम में ले रहे हैं। तो ये जो अब भेजा है, तो जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें सबसे ज्यादा जो यूट्यूब पर जो केमिकल के बारे में सर्च किया जा रहा है वो क्या है, ग्लूटरेल्डिहाइड के बारे में। चलिए, तो ये ग्लूटरेल्डिहाइड क्या है, ये केमिकल है which can be use as fixative. तो vapour fixation के हमारे एग्जांपल्स हो गए हैं कि इस प्रकार के कुछ केमिकल्स होते हैं, उनको हम क्या करते हैं, वेपर बनाते हैं और उनसे स्मीयर या कोई टिश्यू सेक्शन है उसको क्या कर रहे हैं हम, फिक्स करते हैं। ठीक है, चलिए, vapour converts the soluble material to insoluble material and these materials are retained when the smear comes in contact with liquid solution. तो आप क्या है ये समझिए कि ग्लूटरेल्डिहाइड है, जैसे कि ग्लूटरेल्डिहाइड है तो वो क्या है, सोलुबल हो रहा है किसी चीज में, ठीक है। तो अब क्या है, जैसे हम वेपर बनाते हैं तो वो क्या है, इनसोल्युबल पार्ट में चला जाता है और वो क्या करता है, जैसे ही ऊपर जाता है वो उस सेल सेल्स के बीच में क्या करता है, इस प्रकार से जुड़ता है कि वो सेपरेट हो सके, यानी उनकी जो आपस की जो क्रियाएं हैं या आपस के जो कनेक्शन हैं उनको नहीं ब्रेक करता है। ये vapour fixation से फायदा हो जाता है, ठीक है। Smear comes in contact with liquid solution, जो कि जो ऐसा है, अगर वो लिक्विड सॉल्यूशन है उसमें ऐसा अगर नहीं होता है तो हम क्या है, vapour fixation में काम में ले लेते हैं रिएजेंट्स को और उनसे fixation कर देते हैं। चलिए, तो हमने vapour fixation के बारे में बात की और हमको यह समझ में आया कि vapour fixation होता क्या है।
अब हम बात करते हैं कि perfusion fixation. तो आपने कई जो हॉलीवुड मूवीज हैं उनमें देखा होगा कि आदमी एक साथ गिर पड़ा है। अब आप इसको लैब में ले जा करके जाइए, क्या होता है कि जो रिसर्चर्स होते हैं उनको जब रिसर्च करनी होती है कोई चीज पर, तो वो क्या है, उनको अब बाहर ऑपरेट करने के लिए उनको वो नहीं है, तो वो क्या है अंदर ही उसको क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं उस चीज को, जिस चीज को वो चाहिए। तो वो जो fixation है वो किस प्रकार का fixation है, perfusion fixation. तो perfusion fixation this is mainly use in research purpose. तो ये जो fixation है ये मेनली किसमें यूज किया जा रहा है, रिसर्च में यूज किया जा रहा है। In this technique the fixative solution is infused in the arterial system of the animal, ठीक है, and the whole animal is fixed. The organ such as brain और spinal cord can also be fixed by perfusion fixation. तो इसमें होता क्या है कि fixative को लेंगे हम और fixative को लेने के बाद में उसको क्या है, जिंदा जो है एनिमल जिस पर हम रिसर्च कर रहे हैं उसमें क्या है, इन्फ्यूज कर दिया जाएगा fixation को, किसमें, आर्टीरियल सिस्टम में, ठीक है, जिससे क्या होगा कि वो आर्टरी में, आर्टरी के द्वारा, ब्लड के द्वारा जहां जहां तक पहुंचेगा उसको वहीं वहीं क्या कर देगा, वो उसको वहीं की वहीं उसको फिक्स कर देगा। आगे बात समझ में। अब चूंकि ब्लड सप्लाई हर जगह है तो हर जगह को वो फिक्स कर देता है, यानी कि, कि एकदम ऐसे समझो कि जैसे कि minus one seventy six degree temperature लगा करके उसको वहीं की वहीं जाम कर दिया, कोई एनिमल जैसा है वैसा वहीं ऐसा ही रह जाएगा। तो ये किसमें होता है, ये होता है perfusion fixation में। आगे बात समझ में आपको कि perfusion fixation क्या होता है। Perfusion fixation में क्या होता है, fixative जो सॉल्यूशन है उसको इन्फ्यूज किया जाएगा arterial system of the animal, जिस एनिमल पर रिसर्च कर रहे हैं, and the whole animal is fixed. The organ such as brain और spinal cord can also be fixed by perfusion fixation. तो ब्लड सप्लाई तो पूरी की पूरी बॉडी में है ना, तो पूरी बॉडी में एक एक सेल्स तक ब्लड की सप्लाई जा रही है, तो हर चीज फिक्स होनी है। इसका मतलब क्या है, होल एनिमल को किससे फिक्स हो गया है, perfusion fixation के द्वारा। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए ऑब्जेक्टिव में, जो आपकी जो कंपटीशन एग्जाम हो रही है उनमें अगर यह आ जाता है कि whole animal is fixed by, तो किस कौन से fixation के द्वारा किया जाएगा, perfusion fixation के द्वारा किया जाएगा।
अब ये तो यहां तक बात समझ में आ गई आपको। तो अब हमारी जो अगली लाइन है इसको हम एडवांटेज और डिसएडवांटेज के रूप में देख सकते हैं। किस प्रकार से, using perfusion has advantage of preserving morphology. तो इससे क्या है, हमको एक चीज तो है कि ये मॉर्फोलॉजी को अच्छी तरीके से क्या है फिक्स हो जाएगी, क्योंकि आप देखिए कि अगर आप ऑपरेट करके भी अगर आप निकालते हैं बाहर कोई भी सेल को, तो वहां से वहां तक लाने में जो टाइम लगा है उसमें भी तो जो उसकी कुछ साइकिल्स हैं उनमें कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी। लेकिन अब क्या है, अंदर ही है, सेल्स को ऑपरेट नहीं किया गया है, इसका मतलब सेपरेशन नहीं हुआ है। तो इस वजह से क्या होगा, इस वजह से जैसी सेल्स है वैसी रहेगी, उसमें 0.1% भी चांस किसके नहीं रहेंगे, उसकी चेंजेस ऑफ मॉर्फोलॉजी एक्सेट्रा में नहीं रहेंगे। ठीक है, तो इसका ये एडवांटेज हो जाता है प्रिजर्विंग मॉर्फोलॉजी। बट डिसएडवांटेज भी है इसका, are that the subject die, जो भी आप एनिमल ले रहे हैं वो क्या होगा, मरेगा, क्योंकि वो पूरा का पूरा अंदर से जाम हो चुका है, जो जैसी सेल्स जहां पर है वैसी वैसी वहीं हो चुका है। ठीक है, आगे बात करते हैं। And the volume of fixative needed, volume of fixative needed for larger organisms is high, potentially raising cost. अब क्या है, आपने एक चूहा को फिक्स किया, ठीक है, और अब आप एक मान के चलो बफालो को या काव को फिक्स कर रहे हैं, तो अब आप एक बात बताइए, चूहा के लिए कितना मटेरियल चाहिए? चूहा के लिए तो मटेरियल चाहिए ज्यादा से ज्यादा ten M L, twenty M L, लेकिन अब आपको काव को फिक्स करना है तो आपके लिए मटेरियल कितना चाहिए? आपको मटेरियल चाहिए पूरा पूरा जो फिक्सेटिव है उसका टेन एम एल से भी ज्यादा चाहिए। तो अब क्या है, वॉल्यूम बढ़ गया है किसका, फिक्सेटिव का। तो वॉल्यूम बढ़ा है तो फिक्सेटिव ऐसे तो आता नहीं है, उसमें भी प्राइस लगती है, तो ये क्या है, उसकी कॉस्ट को रेज हो जाती है। तो ये इसका डिसएडवांटेज है। मेन एडवांटेज ये है कि जो सब्जेक्ट है वो क्या हो जाता है, डाई हो जाता है। और इसका जो एडवांटेज है वो क्या है, preserving morphology, disadvantage subject die and volume जो है उसकी वजह से हाई कॉस्ट मिलेगी। तो ये हमने vapour fixation और perfusion fixation के बारे में बात की। अब हम आगे बात करेंगे जो फ्रीजिंग है किस प्रकार से की जाती है और ड्राइंग किस प्रकार से फिक्सेटिव की के रूप में यूज की जाती है। तो अगर आप अभी तक हमारे वीडियो में यहां तक आ चुके हैं तो आपको वीडियो पसंद आया होगा, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।